तो यार अभी तक आपने सुन ही लिया होगा कि जोनाथन मेजर्स जो कि MCU में KANG the conqueror और उसके वेरिएंट्स को प्ले करते थे, उन पे अपनी गर्लफ्रेंड पे असॉल्ट का केस चल रहा था, वो भी बिना एनिमल देखे, एंड उसका वर्डिक्ट आ चुका है। Jonathan Majors is guilty, उनको एक साल तक की जेल हुई है। अब इसके बाद ये भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है कि Marvel Studios ने इस वर्डिक्ट का रिस्पेक्ट करते हुए उन्हें फायर कर दिया है and from future Jonathan Majors ना ही KANG का कैरेक्टर प्ले करेंगे, ना ही किसी वेरिएंट का, और किसी भी वे में वो Marvel Studios के साथ इन्वॉल्व नहीं रहेंगे। अब एज एन ऑडियंस हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन आता ही है कि भाई अब आगे क्या होगा। तो देखो यहाँ पे तीन चार डिफरेंट अप्रोच है जो कि Marvel Studios ले सकता है। सबसे पहला अप्रोच तो उन्होंने लोकी सीजन टू में ही ले लिया था। इफ मेरी वीडियो फॉलो करते होगे तो आपको पता ही होगा कि मैंने एक्सप्लेन किया था कि कैसे मार्वल वाले KANG के कैरेक्टर के साथ यहाँ स्मार्ट वे में खेल रहे हैं। उन्होंने लोकी के एंडिंग में ऐसा दिखाया कि लोकी अब पूरा मल्टीवर्स रूल कर रहा है और जो टीवीए है वो बाकी वेरिएंट्स को छोड़कर बस KANG के वेरिएंट्स के पीछे है एंड सिर्फ उन पे ही नजर रखते हैं। मतलब लोकी राज में टीवीए का काम बस इतना है कि KANG के वेरिएंट्स को मल्टीवर्स ट्रैवल करने से रोकना है एंड if वो ऐसा करें तो उनको प्रून कर देना है। तो यहीं पर क्लियरली कोई भी कॉमन सेंस के साथ गेस कर सकता है कि इन्होंने ऐसा जानकर जोनाथन मेजर्स के चलते ही किया था कि इफ वो Guilty नहीं होते तो इन फ्यूचर ऐसा दिखा दिया जाता कि टीवीए KANG के वेरिएंट्स को रोक नहीं पाए और मल्टीवर्सल वॉर स्टार्ट हो गया है। बट सिंस वो अब Guilty प्रूव हो चुके हैं तो अब वो ईजिली स्टोरी वाइज ये दिखा सकते हैं कि भाई टीवीए वाले बहुत ही इफिशिएंटली काम कर रहे हैं एंड KANG के वेरिएंट्स को इन्होंने सक्सेसफुली रोक लिया है। मेरे अकॉर्डिंग तो लोकी में इन्होंने बस इसलिए ही ऐसा दिखाया था। तो हाँ, इस स्टोरी लाइन को फॉलो करते हुए ये लोग इजीली KANG से मूव अवे कर सकते हैं, दूसरे रास्ते जा सकते हैं और दूसरे मेजर विलन्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं। एंड मेरा गेस है कि वो विलन डॉक्टर डूम होगा। चलो डॉक्टर डूम पे थोड़ी देर में आते हैं। यहाँ दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि KANG के लिए किसी नए बंदे को रिकास्ट कर लिया जाए, जो कि सबसे ईजी वे हो सकता है। अब क्योंकि ये एस्टैब्लिश कर दिया गया है कि ऑलमोस्ट सारे KANG के वेरिएंट सेम शक्ल के हैं, तो जोनाथन मेजर से सिमिलर दिखने वाले एक्टर को कास्ट करना उनके लिए कोई बड़ी बात तो है नहीं। लेकिन हाँ, ऑडियंस के लिए इस बात को पचाना बड़ी बात हो सकती है, क्योंकि भले ही पोलार्ड ही क्यों ना आ जाए, लेकिन ये बात तय है कि जोनाथन मेजर्स के परफॉर्मेंस को मैच करना ऑन स्क्रीन पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पे वेरिएंट्स का लॉजिक फॉलो करते हुए कि कुछ वेरिएंट्स सेम दिखते हैं और कुछ वेरिएंट्स अलग दिखते हैं, इस लॉजिक से किसी नए एक्टर को भी यहाँ कास्ट किया जा सकता है। बट ऑनेस्टली ये शायद काम ना करे। MCU में KANG के कैरेक्टर के लिए क्लियरली स्टैब्लिश कर दिया गया था कि भले ही दूसरे कैरेक्टर्स के वेरिएंट्स डिफरेंट फेसेस के हो सकते हैं, दिखने में डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन KANG के सारे वेरिएंट्स सेम ही हैं। एक तरह से ये एक अलग फियरफुल इंपैक्ट क्रिएट कर रही थी ऑडियंस के बीच। अब यहीं पर क्वेश्चन आता है कि KANG के बिना अवेंजर्स KANG डायनेस्टी का क्या होगा।
कॉमिक्स एंड स्टोरी वाइज बोलूं तो ऐसा करना बहुत ही ज्यादा सिंपल है। KANG डायनेस्टी के बाद आने वाली है अवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स एंड वो सीरीज जिसने भी पढ़ी है वो जानता है कि डॉक्टर डूम वहां one of the major character है। तो अवेंजर्स KANG डायनेस्टी को रीटाइटल करके इजिली उस मूवी में लोग डॉक्टर डूम को सेटअप कर सकते हैं। लाइक फैंटास्टिक फोर की मूवी में डॉक्टर डूम को थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दिया गया, इस कैरेक्टर का प्रॉपर बिल्डअप एक अवेंजर्स की मूवी में दे दिया गया and finally Avengers Secret Wars में इसकी स्टोरी कंप्लीट की गई। सीक्रेट वॉर्स के रीडर्स को यह भी पता होगा कि वहां इजिली लोकी में दिखाए मल्टीवर्स का यूज किया जा सकता है और मल्टीवर्सल वॉर वहां मल्टीपल सुपर हीरोज के वेरिएंट्स के साथ दिखाया जा सकता है, जैसा कि कॉमिक बुक्स में भी था। एक थ्योरी तो मैंने ये भी पढ़ी थी कि KANG के पूरे प्लॉट को इग्नोर करने से बेटर है कि डॉक्टर डूम को ही वन ऑफ the KANG का वेरिएंट दिखा दिया जाए, जिससे कि KANG की स्टोरी भी कंटिन्यू होती है और हमें एक नया स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर भी मिल जाता है। इससे ये हो जाएगा कि सारे KANG के जो वेरिएंट्स हैं एक जैसे दिखते हैं, ये वाला कर्ज भी हट जाएगा और आयरन लैड जैसे नए कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस करना भी इजी हो जाएगा। तो हाँ, ओवरऑल कंक्लूड करो तो मुझे बेस्ट वे लगता है जो कि ऑलरेडी इन्होंने लोकी की सीरीज में स्टैब्लिश कर दिया है कि भाई ये दिखा दो कि टीवीए अच्छे से KANG के वेरिएंट्स को हैंडल कर रही है एंड उसके जगह डॉक्टर डूम को इंट्रोड्यूस कर दो। एंड जैसे कॉमिक बुक्स में था वैसी सीक्रेट वॉर्स में डॉक्टर डूम को एज अ मेन विलेन दिखाया जाए और मल्टीपल सुपर हीरोज के वेरिएंट्स आपस में भिड़े। और इन the end रही बात इस पोस्ट क्रेडिट सीन की कि भाई इन वेरिएंट्स का क्या होगा, तो यार इजीली इनको भी दिखाया जा सकता है कि टीवीए ने इनको भी हैंडल कर दिया है, प्रून कर दिया है। आप सबके क्या थॉट्स हैं कमेंट में जरूर बताना। आप फ्यूचर में क्या होते देखना चाहते हो ये भी कमेंट करना। सिंस ऑब्वियसली Jonathan Majors के वापस आने के चांसेस तो अब क्लोज टू इम्पॉसिबल हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर कर देना और न्यू हो तो चैनल सब्सक्राइब करके जाना। लेटेस्ट नर्डी न्यूज देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और लोकी का एंडिंग समझने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.